जय जय श्री कृष्ण, जय जय श्री कृष्ण, जय जय श्री कृष्ण। बोलो आनंद एक बार, हरि बोल हरि बोल हरि बोल। मैं Doosri Radha Krushnapriya बाबा Krushnananda D. K. Panda, पूर्व आईजी पुलिस, मेरे स्वामी मेरे पतिदेव भगवान श्री कृष्णचंद्र के श्री चरणों में कोटि कोटि प्रणाम, साक्षात दंडवत। बाकी सभी को आशीर्वाद, सबका कल्याण। आज बहुत शुभ दिन है और शुभ मुहूर्त भी है। आज मेरे स्वामी के बड़े भाई के लिए भगवान श्री रामचंद्र जी का जन्मदिन है। रामनवमी आज है। रामनवमी मतलब नवमी मतलब चैत्र शुक्ल नवमी तिथि, इसलिए रामनवमी कहते हैं कि राम जी का, भगवान रामचंद्र जी का जन्म आविर्भाव हुआ था आज, अवतार ग्रहण किए थे पृथ्वी लोक पर। तो नवमी जो है चैत्र शुक्ल नवमी तिथि, इसलिए नवमी कहते हैं। और रामनवमी तो राम भगवान राम के लिए। तो और आज ही के दिन मुरादाबाद में वर्ष 1996 में, 96 या 95 में, 95 में D. K. Panda के पिताजी नीलाचल बिहारी पंडा जी का देहांत हुआ था। इसी समय ठीक 11:30 के करीब, अभी 11:09 हुआ। तो भगवान राम रामनवमी के दिन, इतने शुभ दिन पे उनका देहांत हुआ था, जो कि बहुत सौभाग्य से ऐसा मृत्यु मिलता है मनुष्य के लिए। तो स्वाभाविक है, अब मैं आश्चर्य नहीं होती हूँ। उस समय तो थोड़ा सा मुझे आश्चर्यचकित होना पड़ा था, क्योंकि मैंने प्रार्थना किया था भगवान से कि पिताजी को शारीरिक कष्ट है, उनका वो पेशाब जो है वो नियंत्रण के बाहर हो गया था, इनकंटिनेंस कहते हैं उसमें। वो थैली लगा देते हैं प्लास्टिक का, उसमें पेशाब गिरता रहता है अपने आप, फिर उसको थैली को खाली करते रहते हैं, फिर भरता है, फिर खाली करते हैं, इस तरह से तो परेशानी होती है उसमें।
मूत्र नली के माध्यम से एक नली, प्लास्टिक का नली शरीर के अंदर जाता है, उसी ब्लैडर के पास, यूरिनरी ब्लैडर, जहाँ पेशाब का ब्लैडर है, थैली है, वहाँ से पेशाब बाहर निकलता है। तो उनको कष्ट होता था, उसमें कुछ दर्द भी होता था कभी कभी। तो मैंने भगवान से जब पूजा के समय में प्रार्थना किया कि स्वामी, हमारा सेवा भगवान की जो पूजा अर्चना हुआ है, साधना हुआ है, वो निष्काम भक्ति से हुआ है, कामना के साथ नहीं हुआ, हमको कुछ नहीं चाहिए भगवान से, ऐसा नियम बना करके हुआ था। किंतु इसके लिए भगवान मुझे आज्ञा दिए और मैंने प्रार्थना किया, और ये कोई कामना उस तरह का नहीं था। मैंने खाली प्रार्थना ये किया था कि पिताजी का कल्याण कर दीजिए, ऐसा कहा था। तो भाषा में कामना नहीं था, भाषा में, लेकिन भाव में कामना था। ये सत्य ये है कि भाव में ये था कि पिताजी का अगर देहांत हो जाए तो अधिक उचित होगा। तो भगवान ने सुन के बात को पूरा कर दिए, दूसरे या तीसरे दिन, तीसरे दिन पूरा कर दिए, और बहुत शुभ दिन चुन करके भगवान वो काम को कर दिए, जो कि उनकी कृपा का साक्षात प्रमाण है मेरे लिए। तो आज रामनवमी है, तो सबको भगवान भागवत महापुराण में एक एकादश स्कंद में एक जगह पे ये कहे हैं कि श्री कृष्ण जन्माष्टमी और रामनवमी, ये दोनों त्योहार जो है बहुत धूमधाम से भक्त लोग मनाया करें हमेशा, ऐसा आज्ञा है भगवान का। तो जो भी सब लोग भक्त हैं, तुम लोगों को बहुत धूमधाम से रामनवमी का त्योहार मनाना चाहिए, और कृष्ण जन्माष्टमी का त्योहार भी बहुत धूमधाम से मनाना चाहिए। कृष्ण जन्माष्टमी रात को 12 बजे, ये दिन को 12 बजे, तो इसलिए दोनों त्योहार सबको धूमधाम से, जो भी Sanatana Dharma के अनुयायी हों चाहे ना भी हों, ये भगवान का उत्सव है तो इसमें सब लोग भाग ले सकते हैं, इसमें कोई दो राय हो ही नहीं सकता, क्योंकि ये भगवान की सेवा हो गया। भगवान ये नहीं देखते हैं, सभी भगवान के बच्चे हैं, सभी मामा उपजाए, सभी सब मामा प्रिय। ये रामचरित मानस में तुलसीदास जी ने एक जगह लिखा है, भगवान राम के मुंह से कहलवाया है, ये कहे हैं भगवान राम कि सबको मैंने पैदा किया है, इसलिए सब मुझे प्रिय प्रिय है। तो सब में सब आते हैं, न केवल मनुष्य, अलग अलग संप्रदाय के जो अपने आप को अलग मानते हैं उनको सभी को लेकर के पशु पक्षी कीट पतंग वृक्ष लता जीव, जितने भी जीव हैं सभी के सभी स्थावर जंगम। स्थावर मतलब जो एक जगह खड़ा है, जैसे वृक्ष एक जगह खड़ा है स्थावर है। जंगम मतलब बाकी जीव जैसे जंतु कुत्ता बिल्ली सब चलते हैं, मनुष्य चलता फिरता है, तो इसलिए जंगम है सब। तो ये सभी भगवान के बच्चे हैं, और मेरे भी बच्चे हैं। <laughs> सभी मेरे भी बच्चे हैं, क्योंकि मेरा भी वही अनुभव हो गया जब भगवान की प्राप्ति हो गई तो मेरा भी यही अनुभव हो गया और मैं उसी भाव में रहता हूँ हमेशा। वो क्योंकि स्थिति है हमारी तो बदल नहीं सकता है कभी भी, हमेशा के लिए ये है कि हम ये सब मेरे बच्चे हैं। भगवान राम को स्मरण करना मनुष्य मात्र का के लिए आवश्यक कर्म है, इसमें कोई चॉइस नहीं है। वो इसलिए कि भगवान श्री राम अपने जो जीवन पृथ्वी लोक में बिताए हैं राजा बन करके, 14 वर्ष छोड़ दीजिए, बाकी सब 11,000 वर्ष तक राजा रहे हैं अयोध्या में। तो भगवान कभी भी ये डिस्क्लोज नहीं किए, कभी भी ये रहस्य को प्रकट नहीं किए हैं प्रत्यक्ष रूप से कि मैं भगवान हूँ, मैं मनुष्य नहीं हूँ। ये भगवान नहीं बताए, इसको छुपा करके रखें, गोपनीय रखें, गुप्त रखें। वो इसलिए क्योंकि जो लीला वो कर रहे थे वो मनुष्य लीला 100% था, 100% मनुष्य लीला ही कर रहे थे कि दशरथ एक राजा था, उनका ये ज्येष्ठ पुत्र रामचंद्र जन्म हुए, इस तारीख को, इस तिथि को जन्म हुए और वो उसके बाद राजा बने। और उसमें जो जो काम उन्होंने किया उसको वो मनुष्य का द्वारा, मनुष्य के द्वारा किया हुआ कार्य इस प्रकार से उसको प्रकाशित किए। और योग्य राजा हुए, क्योंकि इसलिए उसको राम राज्य कहा जाता है, राम राज्य के नाम से विख्यात हुआ उनके शासनकाल, क्योंकि वहाँ पे किसी घर में ताला लगाने की जरूरत नहीं थी, कोई नकारात्मक प्रवृत्ति लोगों में नहीं था, सब शुद्ध हो गए थे, पवित्र हो गए थे, कोई द्वेष, अहंकार, हिंसा, ये सब बातें नहीं होती थी, छल कपट, खून खराबा नहीं, कुछ नहीं होता, मारपीट, झगड़ा, लड़ाई झगड़ा, कलह जिसको कहते हैं, कलह, कलह नहीं था, शांति था। कैसा अजीब रहा होगा उस समय, सब लोग एक दूसरे के लिए मित्रता का भाव रखते थे और पूरा पूरा शांति था राज्य में।
कोई अशांति नहीं, कोई दुराचार नहीं, कोई इस तरह की बात नहीं। इसीलिए तो वो धोबी जो था, जब उसकी औरत कहीं जा कर के रात बिता के चली आई या क्या गड़बड़ कर दी, तो इसीलिए धोबी नाराज हो रहा था अपने औरत के ऊपर रात को, कि वो राम होगा जो अपने औरत को ले आकर के अपने साथ रख लिया है, मैं ऐसा नहीं रखता हूँ, तुम किसी के घर अगर रात बिता के आई हो तो तुम्हारा चरित्र जो है वो ठीक नहीं माना जाएगा, तो मैं ऐसा नहीं कर सकता हूँ, तुम जाओ। इस तरह की कोई बातचीत वो कर रहा था अपने धर्मपत्नी के साथ। तब तक भगवान राम जो है छद्म वेश में घूम रहे थे अपने राज्य में, लोग हालचाल जानने के लिए, सच्चाई जानने के लिए। तो वो उनके कान में ये बात पड़ी, तो वो तुरंत सावधान हो गए, बोले कि ऐसे ये तो मेरे बारे में टीका टिप्पणी कर रहा है कि मेरा आचरण दूषित हो गया है इसके दृष्टि में, तो मैं कैसा राम हूँ, कैसा राजा हूँ, तो मुझे जो नियम है उस नियम का पालन करना चाहिए कि सीता क्योंकि रावण के घर में रह करके आई है इतने दिनों तक, तो इसीलिए वो यहाँ रहने लायक नहीं है। जबकि मैं जानता हूँ कि सीता निर्दोष है और पूरा पवित्र है, उसने कोई अपराध कोई दोष नहीं किया है, उसके मन में भी कोई दोष नहीं है, पवित्र भी है, अपराधी भी नहीं है, परंतु क्योंकि वो दुर्घटना का शिकार हुई है कि रावण उसको उठा करके ले गया और अपने घर में उसको रखा, तो घर में रही है, तो दुर्घटना में शिकार बनी है वो, लेकिन फिर भी वो बनी तो है, तो किसी कारण से तो बनी होगी। कोई प्रारब्ध होता है जिसको कहते हैं, हर एक मनुष्य का बिना कारण के कोई घटना घटित नहीं होता, ये पक्की बात है। जैसे मनुष्यों में ये बात होता है उसी तरह सीता के साथ भी हुआ वो घटना। तो वो भगवान का विधान होता है, जितने भी प्रारब्ध होते हैं वो सब भगवान का विधान होता है कि ऐसी ऐसी परिस्थिति तुम्हारे सामने आएगी, तुम उसमें फंस जाओगे इस तरह से। तो भगवान का विधान है, किस आधार पर विधान है? उसी जीव के कोई पाप कर्म के आधार पर। अगर खराब दुर्घटना होने वाला है तब तो पाप कर्म हुआ, जब कोई पुण्य घटना घटित होने वाला है वो तो फिर पुण्य कर्म के आधार पर होगा। तो पाप और पुण्य दो प्रकार के कर्म हैं। तो पाप कर्म का दुर्घटना मतलब जो प्रतिकूल तुम्हारे खिलाफ जाएगा तुम तो परेशानी होगी, वो पाप कर्म के आधार पर। जो अच्छा है सम्मान मिलेगा, चलो तो पुण्य कर्म के आधार पर। कहते नहीं हो मैंने मेरा हो भाग्य, मैंने ऐसा कौन सा पुण्य कर्म किया था कि मुझे ये मिल गया, ऐसा कहते हैं लोग। <laughs> <laughs> तो कभी हमने भी ये बात कहा है कि क्या न जाने पूर्व जन्मों में कितनी साधना हुई, क्या हुआ, हमको भगवान तो बताए नहीं ना हमको मालूम है, लेकिन इस जन्म में भगवान की प्राप्ति हो गई, ओहो भाग्य धन्य। फिर कहते हैं अहो भाग्य, किसका भाग्य, किसका देखें, हम तो भगवान बन गए हैं, कृष्ण स्वरूप बन गए हैं। तो इस तरह की बातें फिर आ जाती हैं। तो सीता का भी कुछ इस तरह का कारण रहा होगा उसके जन्म में, तो इसके वो उसको भुगतना पड़ा और भगवान राम उसको फिर बिना बताए उसको लक्ष्मण को आदेश दिए कि सीता को ले जा करके तुम वन में छोड़ आओ। आगे का क्या होने वाला है वो भी उनको मालूम था भगवान राम को। ऐसा नहीं है, वो भगवान तो है ही, भगवान तो थे ही। तो सीता को वन में छोड़ने के बाद उसकी क्या दुर्दशा होगी या क्या गति अच्छी होगी खराब होगी, किस हालत में वो रहेगी, ये सब भगवान जानते हैं। तो लक्ष्मण जाके छोड़ आए तो एक उड़िया के बहुत अच्छे कवि हुए हैं गंगाधर मेहर, जिनके नाम का कॉलेज, बहुत बड़ा कॉलेज, वो आजकल शायद यूनिवर्सिटी डिक्लेयर हो गया है वो कॉलेज ही, Gangadhar Meher college Sambalpur, GM college, पूरा वहाँ के स्टूडेंट हम हैं। बहुत गौरव का विषय है ये वो कॉलेज। तो गंगाधर मेहर संबलपुर के आसपास के जगह के कवि जन्म हुआ था उनका, और बहुत अच्छे कवि माने गए हैं। मैंने पढ़ा है उनका मेहर ग्रंथावली, ऐसा उनका कविता का किताब है, कुछ पढ़े भी हैं। और उसका एक पंक्ति जो है, एक स्टैंजा, वो अभी स्मरण हो रहा है सीता के प्रकरण में। भोता तो ए बने नारिये नवनीत पितुली, भो भो होई कांदुची जेणे होई बातुली। तो पास में वाल्मीकि जी का आश्रम है, जहाँ सीता को छोड़ा है उसके पास में वाल्मीकि ऋषि उनका आश्रम है। वहाँ बच्चे उनके शिष्य शिक्षा ग्रहण करते हैं, उस समय तो ऐसे ही होता था। तो उनमें से एक दो शिष्य वन में आए थे, लकड़ी उकड़ी बीनने के लिए आते थे। तो वो आके देखे कि एक औरत है और देखने में बहुत सुंदर है और अच्छे घर की लग रही है, लेकिन वो माथा पीट पीट के रो रही है। बातुली मतलब पागल जैसे रो रही है।
तो वो जल्दी जल्दी लौट के गए अपने आश्रम में और अपने गुरुदेव को कह रहे, वाल्मीकि जी को बता रहे, हे नाथ भो तात ए बने नारी, भो तात मतलब हे तात, इस वन में एक नारी है जो भो भो करके रो रही है। जब आदमी बहुत ज्यादा व्याकुल होकर के रोता है तो भो भो कहते हैं उसको, भो भो करके होके रो रहा है। ये ओडिया भाषा है, वही हिंदी में भी वही है, संस्कृत में भी वही है, कोई ज्यादा अंतर नहीं है। नवनीत पितुली, ये वन्य नारी है, नवनीत, नवनीत क्या मक्खन, मक्खन जैसा कोमल शरीर धारण किया हुआ है वो औरत नारी, राजा जनक की पुत्री, वो ऐसे वैसे तो नहीं, बड़े लाल दुलार से पाली गई है। 6 वर्ष की आयु में उसकी शादी विवाह हुआ भगवान राम से। भगवान राम 12 वर्ष के थे। भो भो वही कांदुची, भो भो करके रो, कांदुची मतलब क्रंदन करना, रोना, कांदन, क्रंदन संस्कृत में क्रंदन, कांदना ओडिया में, रोना हिंदी में। जैने हुई जैसे कि बातुली है, पगली जैसे हो गई है वो, पगली जैसे हो गई, ऐसे रो रही है। तो फिर वाल्मीकि समझ गए। <laughs> ये ऋषि मुनि उस जमाने में जो होते थे वो त्रिकालदर्शी भी होते थे, सब आगे पीछे सब जान देख सकते थे। तो जैसे ही बताए तो उनको अपना योग बल से उनको पता चल गया हो कि ये तो सीता है। तो चले वहां से, चलो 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 गए, फिर सीता को ले आए, अपने पास रखे, वो सेवा करती गुरु की और उसको खाना पीना और रहने का सब व्यवस्था उसका कर दी। वहीं लव कुश, दोनों भाइयों का जुड़वा वहीं जन्म हुआ है। और भगवान ये वाल्मीकि ऋषि जो है वो पूरी बातों को अपने योग बल से, अपनी शक्ति से देख करके समझ गए कि ये तो निर्दोष है, निरपराध है, लेकिन फिर भी इसको दंड मिल गया है। तो भगवान राम से बाद में उन्होंने इस बात को किया भी है मेरे ख्याल में, जितना मुझे याद है। लेकिन भगवान राम एक बार निर्णय ले लिए इसलिए। और तुलसीदास ने तो इस हिस्से को, वनवास वाले हिस्से को तो अपने मानस, रामचरित मानस में रखा ही नहीं। <laughs> वो इतना ज्यादा व्याकुल हो गए कि इसको रखा ही नहीं। लेकिन व्याकुल नहीं होना है, हमारा जो आंसू निकल रहा है वो भगवान के प्रेम की लीला के ये सब देखते हो कि भगवान कैसे लीला करते हैं। प्रेम कितना है सीता के लिए, लेकिन कर निर्णय और राजा का निर्णय ले लिया। जब लक्ष्मण सीता माता को वन में छोड़ के लौट आया तो वाल्मीकि रामायण पढ़िए, उसमें लिखा है कि रामचंद्र जो है लक्ष्मण को पकड़ पकड़ के रोए, <laughs> बहुत रोए, बहुत रोए हैं कि आए लक्ष्मण ये क्या हो गया, सीता मेरी सीता चली गई, मैं क्या करूँगा। इस तरह से जैसे आम आदमी रोते हैं, परेशान होते हैं, वैसे भगवान लीला किए। एक बार पहले रोए थे भगवान, इस तरह से व्याकुल होकर के, वही भो होकर के रोए थे। कब? जब रावण सीता को हरण करके ले गया और दोनों भाई लक्ष्मण और राम आकर के ढूंढ रहे हैं सीता को। जब ढूंढ रहे हैं इधर उधर, कहीं सीता सीता आहा सीता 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 नाम पुकार रहे हैं, कहीं उसका अता पता नहीं चल रहा है। तो भगवान राम बहुत ज्यादा रो रहे हैं। रोते रोते वो जो वृक्षलता वहां रास्ते में मिल रहे हैं, उनको छू छू करके ऐसे पकड़ पकड़ के पूछ रहे हैं कि तुम लोग कहीं देखे हो क्या मेरी सीता को, देखे हो तो बता दो मुझे, कहाँ मिलेगी मुझे बता दो। तो ऐसे पूछ रहे हैं, ऐसे रो रहे हैं, ऐसा वर्णन आया है वाल्मीकि रामायण। पति पत्नी का संबंध जहां पर मर्यादा का संबंध होता है, जहां धर्म का संबंध होता है, वो बहुत पवित्र संबंध होता है। ये Sanatana Dharma की शिक्षा है, मान्यता है। पति पत्नी का संबंध केवल शारीरिक संबंध के लिए बिल्कुल भी नहीं है, इससे कहीं आगे बहुत जिम्मेदारी, high status of responsibility, religious performance and emancipation, salvation, मोक्ष तक ले जाने वाला ये मार्ग है पति पत्नी का जो संबंध है। ये Sanatana Dharma की मर्यादा है, मान्यता है, शिक्षा है।
इस बात को जो इंग्लैंड अमेरिका मटेरियलिस्टिक के तरीके से बहुत ज़्यादा उनका प्रोग्रेस है, लेकिन इस बात को कैसे समझ पाए, नहीं समझ पाए। इसीलिए वहाँ पर धड़ाधड़ धड़ाधड़ डाइवोर्स वगैरह हो, ये सब मामले होते हैं। हमारे यहाँ नहीं, हमारे यहाँ एक बार हो गया, विवाह हो गया तो वो हमेशा के लिए हो गया, चाहे अनमन होता रहे, लेकिन डाइवोर्स की बात कोई नहीं सोचते। लेकिन अब जो है कलयुग में अब ये देखा देखी दूसरे देशों का, यहाँ पर भी वो फैमिली कोड बन गया, हिंदू मैरिज एक्ट एक फर्जी बना दिए हैं जो कि हिंदू धर्म के नियमों के विपरीत है, और यहाँ भी अब फटाफट डाइवोर्स फाइवोर्स ये सब होना शुरू हो गया। बहुत दुर्भाग्य की बात है। तो निर्णय जब लेना होता है जीवन में किसी नाजुक मोड़ पर, तो निर्णय सही होना चाहिए। तो अगर वो पति के रूप में भगवान राम से कहा जाता है कि तुम निर्णय लो, तो भगवान राम सीता को ना छोड़ते, लेकिन राजा बन करके जब उन्होंने उसको निर्णय लिया तो उनको छोड़ना पड़ा, जानते हुए कि निर्दोष है, जानते हुए। तो ये मर्यादा पुरुषोत्तम कहते हैं। तो मर्यादा रखेंगे वो, अपने गरिमा, राजा की गरिमा को रखेंगे बनाकर, चाहे जितना ही कष्टदायक हो, व्यक्तिगत रूप से भी कष्टदायक है, उनके प्रतिकूल है, अपने आप को सजा दे रहे हैं। और इसका तत्वज्ञान यह क्या है, तत्वज्ञान कहते हैं उसको। असली बात क्या है इसमें, SPIRITUAL Science. हम SPIRITUAL Science की बात करते हैं। हमारे इस Channel में जितने भी Videos हैं वो सब SPIRITUAL Science पर बेस्ड है। भगवान Shri Krishna, this channel sings the glory of Lord Shri Krishna and it is based on his teachings in the Bhagavad Gita and Bhagavad Mahapurana etcetera, ऐसे लिखा हुआ है। तो ये SPIRITUAL Science का सब्जेक्ट है हमारे जितने भी रिकॉर्डिंग्स हैं सब। तो स्पिरिचुअली क्या है इसका मतलब, इसी को तत्वज्ञान कहते हैं। स्पिरिचुअली ये है कि ना यहाँ राजा राम है, ना यहाँ पति राम है, यहाँ तो भगवान है और उनके भक्त हैं और उनका विधान है। तो ये लीला चल रहा है भगवान का, लीला मात्र है। मनुष्य लीला वो करेंगे राम त्रेता में, भगवान राम बन करके आएंगे और ऐसा ऐसा लीला करेंगे। तो ये बात कब मालूम हुआ? ये भगवान अवतार लेने से पहले ही ये सब मालूम हो चुका। ये बहुत कम लोग इस बात को जानते हैं कि रामायण जो लिखा गया है, वाल्मीकि रामायण संस्कृत भाषा में, जो मूल रामायण है, मूल रामायण तो संस्कृत भाषा में है, वाल्मीकि जी ने लिखा है उसको।
तो भगवान राम के जन्म होने के पहले रामायण लिखा जा चुका था। ये Sanatana Dharma की गरिमा है। यहाँ सब चीज पहले से जान लिया जाता है, जान के लिख भी लिया गया पूरा, ऐसे ऐसे होगा। पूरा 11,000 वर्ष भगवान राम राज्य करेंगे तो 11,000 वर्ष से ज्यादा का समय का रामायण इतिहास जो है लिख दिया गया। इसलिए रामायण को इतिहास कहा जाता है। कोई काव्य या कोई पद्य इस तरह से नहीं कहा जाता है। इतिहास, भागवत भी इतिहास, महाभारत भी इतिहास और रामायण भी इतिहास। तो इतिहास लिख दिया गया पहले ही, ऐसा घटना घटित होगा, पक्की बात है, 100%। तो भगवान सब जानते हैं, भविष्य भी जानते हैं, भूत तो जानते ही जानते हैं, वर्तमान भी जानते हैं और भविष्य को भी जानते हैं। तो भविष्य को जानना तो असल बात है, जो कि हम लोग नहीं जानते। हमको वो शक्ति भगवान नहीं दिए हैं, लेकिन हमको भगवान कुछ शक्ति दिए हैं अनुमान लगाने कि भविष्य कैसा होगा। ये कलयुग अभी इतना हुआ है, अभी और घोर होगा और बहुत गंदगी होने वाला है कलयुग में। ये अनुमान हम लगा रहे हैं, कुछ शास्त्रीय ज्ञान है इस आधार पर लगा रहे हैं। कुछ ज्ञान तो रहता है, अनुमान लगाने के लिए कुछ मटेरियल तो चाहिए होता है, कुछ बातें चाहिए, कुछ जानकारी तो चाहिए होता है, वो है, उसी के आधार पर हम अनुमान लगा रहे हैं। या किसी का हम ये देख रहे हैं, कोई हमारा मित्र है या पड़ोसी है या भाई है या जो भी है, वो ऐसा ऐसा कर रहा है, आगे चल के ये बहुत बड़ा साइंटिस्ट बनेगा, अनुमान हम लगा सकते हैं। कभी कभी बन जाता है, कभी कभी नहीं बनता है। अनुमान हमेशा सही नहीं होता है, लेकिन अनुमान लगाया जा सकता है। लेकिन रामायण अनुमान नहीं था, रामायण पक्का इतिहास लिख दिया गया पहले, फिर भगवान राम का जन्म <laughs> हुआ और लीला उनका शुरू हुआ। तो भगवान राम का ये जो चरित्र है, जैसे वनवास वाला चरित्र है, वो भी अगर तत्वज्ञान से देखोगे तो तुमको ना सुखी होना है ना दुखी होना है, तुमको उसको एक जैसे कि कोई फिल्मी ट्रेलर चल रहा है ऐसे देख सकते हो उसको, बिल्कुल डिटैच होकर के। तत्वज्ञान में क्या होता है, हम डिटैच हो जाते हैं, हम इमोशन में नहीं जाते हैं, वही तत्वज्ञान है। इसीलिए तो तत्वज्ञानी होता है जो भगवान के रहस्य को समझता है, लीला के रहस्य को, वो कभी सुखी दुखी नहीं होता है। वो किसमें होता है? परमानंद में होता है, आनंद में हमेशा। किसी घटना विशेष के लिए सुखी नहीं होता है, और आनंद में स्वाभाविक रूप से आनंद में रहता है, आनंद की स्थिति उसकी होती है।
तो तत्वज्ञान ये है कि भगवान लीला कर रहे हैं, वो सीता भी जानते हैं और ये भी जानते हैं, सब जानते हैं कि हाँ जाना है, इस तरह से करना है। तो सीता अपना रोल कर रही है और ये अपना रोल कर रहे हैं, लक्ष्मण अपना रोल कर रहा है। भगवान जैसे सबके रोल बांट दिए हैं कि ऐसे ऐसे जैसे ड्रामा होता है स्टेज में, तो ऐसे ऐसे तुमको करना है एक्टिंग, तो सब अपना अपना एक्टिंग कर रहे हैं, इसी को लीला कहते हैं। तो इसलिए इसमें कोई घबराने की बात या इमोशनल बात, लेकिन यदि भक्त होकर के तुम देखोगे और भगवान की दुखमय जीवन और सुखमय जीवन ऐसे सोचोगे तो फिर तुमको आंखों में आंसू आना पड़ेगा, लाना पड़ेगा, आएगा ही आएगा। तो दोनों स्थिति अच्छी है, कोई इसमें बुरी वाली बात नहीं है। भगवान की लीला में सब स्थिति जायज है और अच्छी बात है सब। तो आज भगवान राम के कुछ लीला का स्मरण करके हम धन्य हुए और D. K. Panda अपने पिताजी का भी स्मरण किया, उनका भी कल्याण हुआ होगा निश्चित रूप से, उसमें कोई संदेह नहीं है। राम जाने हमको उसके ज्ञान भगवान नहीं दिए, इसलिए हम नहीं कह सकते हैं, लेकिन हुआ हुआ निश्चित अनुमान यही है, पक्का, उसमें कोई संदेह नहीं है। जिसको भगवान की प्राप्ति होती है उसके कहते हैं 21 पीढ़ियां तर जाती हैं, 21 पीढ़ियां, कहीं 21 लिखा है, कहीं 7 लिखा है, कहीं 9 लिखा है, जो भी लिखा है, पीढ़ियां तरती है। वो जानते हैं कि हाँ ठीक है, उसके अपने परिवार, पिता का परिवार और माँ का परिवार, माँ मतलब जिस कुल से आई है वो कुल, और जो पत्नी का कुल जहाँ से पत्नी आई है वो कुल, 3 कुल जो है तर जाते हैं, उनका सबका कल्याण होता है। तो भगवान राम का आज स्मरण करना बहुत खुशी की बात है। इसमें एक गीत है भगवान राम का, बहुत सुंदर सा, वो कहाँ रखा है अभी मिलेगा कि नहीं क्या मुझे याद आया, हाँ मिल गया। <laughs> ये आरती श्री रामचंद्र जी की, ये मुझे बहुत पसंद है और इसको मैं याद नहीं कर पाया, वैसे भगवान श्री कृष्ण में ज्यादा लगे थे इसलिए याद नहीं किया, लेकिन ये लिखा हुआ रखा हुआ। श्री रामचंद्र कृपालु भज मन हरण भव भय दारुणम, नव कंज लोचन कंज मुख कर कंज पद कंजारुणम। है ना वो सुंदर।
कर कंदर्प अगणित अमित छवि नव नील नीरद सुंदरम पटपीत मानहु ताड़ित रुचि सुचि नैमि जनक सुतावरम। तो इसमें भी पट पीताम्बर है। हमारा जब पीताम्बर हम धारण करते हैं, वही पीताम्बर भगवान मेरे स्वामी कृष्ण अवतार ने धारण किए है, इसमें भी राम अवतार ने धारण की। भजु दीन बंधु दिनेश दानव दैत्य वंश निकंजनम रघुनंद आनंद कंद कौशल चंद दशरथ नंदनम। बहुत सुंदर। इति वदति तुलसीदास शंकर शेष मुनि मन रंजनम मन हृदय कंज निवास कुरु कामार्ध खल दल गंजनम। <laughs> मिल गया ठीक टाइम से, तो बहुत सुंदर हुआ। भगवान राम जैसा सुंदर व्यक्तित्व, उनका वो मुखमंडल पर जो वो हंसी, जिसको कहते हैं, तो क्या कहते हैं उसको, स्मित हास्य। स्मिता लड़कियों का नाम होता है ना, स्मिता मतलब क्या? स्मिता मतलब है स्मित हास्य जिसमें है, उस जिसके मुखमंडल पर, चेहरे पर वो हमेशा हंसती हुई सी लग नजर आती है, वो स्मिता। तो उसी तरह से भगवान भी हमेशा हंसने वाला मुखमंडल उनका, जैसे कि लियोनार्डो डा विंची का वो जो पेंटिंग उन्होंने किया था वो लड़की का, हमेशा एक बहुत विचित्र हंसी उसके होठों पर विराजमान है। लियोनार्डो नाम से पिक्चर का नाम मोनालिसा, <laughs> पेंटिंग का नाम मोनालिसा है लड़की का। और ये सब बातें भूल भाल गए, भगवान का नाम ही याद करने में समय बहुत कम पड़ जाता है। <laughs> तो बाकी सब बहुत सारे जनरल नॉलेज अच्छा था हमारा, सब छूट छाट गया। लेकिन जरूरत पड़ता है तो कुछ याद करने से याद करा देते हैं भगवान, ये इनकी इतनी बड़ी कृपा है। तो सुंदर चरित्र भगवान राम का, सुंदर चरित्र खाली भगवान राम का नहीं। आज राम जन्मदिन है, ठीक है, रामनवमी है, ठीक है, लेकिन भरत को कौन भूल सकता है, लक्ष्मण को कौन भूल सकता है। लक्ष्मण का तो कमाल का त्याग, बलिदान और भगवत में भाई प्रेम, अरे बाबा रे।
ऐसा अद्भुत चरित्र लक्ष्मण, ऐसी निष्ठा, ऐसा प्रेम, ऐसा त्याग। लोग मुझसे आके कहे हैं यहाँ पर इसी जगह पे भगवान के धाम में आके कई लोगों ने कहा है, अच्छे खासे लोगों ने कहा है कि आपने जो त्याग किया है ये गोपियों के त्याग से भी बहुत बड़ा त्याग है। वो तो वो मनुष्य उनका अपना असेसमेंट है। लेकिन मुझे उससे पहले भगवान स्वयं बता चुके हैं कि तुम्हारा प्रेम और तुम्हारा सेवा जो है वो गोपियों से भी अधिक श्रेष्ठ है, ये भगवान स्वयं मुझे बताया। तो त्याग के बारे में भी इस तरह की बात ये लोग करते हैं। लेकिन लक्ष्मण का त्याग देखिए, जवान स्त्री को अपना छोड़ आया, अपनी माँ को छोड़ आया, अपना सारे सुख सुविधा उसने छोड़ दिया। जब भगवान राम सोते हैं तो ये वीरासन में बैठ के, वीरासन मतलब एक घुटना नीचे करके एक घुटना ऊपर ऐसे बैठा बैठा रहता है, धनुष तीर लेकर के तैयार पहरा देता है। ऐसा भाई किसको मिलेगा? अब भरत का तो अभूतपूर्व त्याग, आते ही सब समझ गया एक सेकंड में कि ये भगवान राम के साथ छल हो गया है और मेरी माँ ने किया है तो मुझे ही सब ठीक करना पड़ेगा। वो जाके पहुंच जाता है वहां चित्रकूट, कहता है चलिए चलिए चलिए, गलती हो गई बहुत बड़ी। तो वो खड़ाऊ लेकर के लौटता है और खड़ाऊ को ही सिंहासन में बैठा करके उनकी पूजा करता है और शासन चलाता है। जमीन पे सोता है और पंचगव्य खाता है, वो गाय वाय गोबर वोबर के सब खाना पीना सब मिला करके पांच चीज वो खा भोजन है उसका। राजसी ठाट से नहीं रहा उसने, राजसी पकवान नहीं खाया उसने, सब त्याग दिया 11 वर्ष पूरा। ऐसा भाई सुनने को भी नहीं मिलेंगे। भाई भाई में मारपीट, रुपया पैसा के बंटवारे को लेके, ये तो बहुत सुनने को मिलती, लेकिन ऐसा त्याग, ऐसे निष्ठा, ऐसा प्रेम, ऐसा बलिदान, ऐसा सेवा, प्रत्यक्ष ये कहीं लिखा नहीं है ये बात रामायण में कि ये भरत जानते थे कि ये भगवान है ना, सिर्फ मेरे बड़े भाई हैं, हमारे ज्येष्ठ है, हम सबसे बड़े हैं, उनका राजा बनना उनका धर्म है और हमारा कर्तव्य है उनकी सेवा करना है। जब राजा बने हैं, भगवान राम विराजमान हुए हैं, तो बस ये सब खड़े हुए हैं भाई लोग।
अगल बगल सेवा के लिए। तो केवल राम चरित्र नहीं, भरत चरित्र भी, लक्ष्मण चरित्र भी, और शत्रुघ्न और जो वो है वो सबका महान चरित्रवान। जिसको भगवान राम जैसे बड़े भाई मिल जाएं, वो बच्चे बाकी छोटे तो अपने आप सुधर जाते हैं <laughs> अमूमन, लेकिन कभी कभी अलग भी हो जाता है मामला। तो भगवान की कृपा है कि भाई लोग ऐसे हैं, तभी 11,000 वर्ष का शासन बहुत राम राज्य की स्थापना हो गई, नाम रह गया जगत में। और यही उत्तर प्रदेश में हमको आके, और हमारी D. K. Panda जो है उसका पहला पोस्टिंग ट्रेनिंग के बाद पहला पोस्टिंग अयोध्या हुआ, फैजाबाद जिला हुआ। IPS अफसर था तो जिला मुख्यालय में पोस्टिंग होती है, अयोध्या उसका तहसील है लगा हुआ है, फैजाबाद से अयोध्या ज़्यादा दूर नहीं है, 10-15 किलोमीटर होगा मैंने कहा। तो कितना उसको अच्छा लगा। अब भगवान को क्या अभी भी हम धन्यवाद देते हैं कि भगवान की प्राप्ति कराना था भगवान को, इसलिए D. K. Panda को उत्तर प्रदेश कैडर IPS में ले आए। दूसरे स्टेट अगर मिला होता तो ये सौभाग्य कहाँ मिलता कि पहला पोस्टिंग वहाँ पे। ट्रेनिंग में भी जो हमारा ट्रेनिंग हुआ, एक मुख्य ट्रेनिंग तो हरिद्वार में हुआ, सबसे बड़ा तीर्थ स्थान वो भी है गंगा किनारे, और कुंभ मेला ड्यूटी में वो भी, यहाँ पे लाखों की भीड़ आते हैं, उनको कंट्रोल करके किसी तरह से स्नान करवा करके वापस करना था, और किया भी भगवान की कृपा से। बहुत जोखिम भरा वो काम होता है, लेकिन <laughs> जोखिम उठाते हुए भी किए हैं सेवा। श्रद्धालुओं का, स्नानार्थियों का स्नान करने के लिए आए हैं पूरे देश भर से लोग। और फिर फैजाबाद फिर अयोध्या दर्शन करने पहुंच गए फौरन। <laughs> नया IPS बने हैं, भगवान का आशीर्वाद मिल गया। पहले उससे पहले डिस्ट्रिक्ट ट्रेनिंग जो है इलाहाबाद तीर्थराज प्रयाग में यहीं पे की है, 1973 की बात है वो, डिस्ट्रिक्ट ट्रेनिंग कहते हैं उसको, फील्ड ट्रेनिंग। तो इसमें थाने का काम, LIO branch का काम, इधर उधर थाने पुलिस ऑफिस का काम, ये सब बहुत सारा काम सीखना पड़ता है ट्रेनिंग काम करना शुरू करने से पहले, रेगुलर पोस्टिंग से पहले।
फिर उधर पहुंच गए अलीगढ़, अलीगढ़ पास में मथुरा, मेरे स्वामी भगवान श्री कृष्णचंद्र का जन्म स्थान वहाँ, तो श्री कृष्ण जन्मभूमि <clears throat> भी उत्तर प्रदेश में है। तो ये बहुत योजनाबद्ध तरीके से भगवान जो है D. K. Panda को उत्तर प्रदेश कैडर में अपने पास बुलाए, और दोनों जन्मभूमि यहीं पर है, और दोनों जन्मभूमि का दर्शन सर्विस आरंभ करने के समय ही दर्शन हो गया। तो कितनी सुंदर बात है। और भगवान की प्राप्ति ना होती कैसे हो सकता है? उस समय नहीं जानते थे ये सब कुछ <laughs> ऐसा होने वाला है, ऐसा होता है, ये भी ठीक से नहीं मालूम था। क्योंकि हाई स्कूल पास करने के बाद कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में तो आदमी फिर थोड़ा सा बड़ा होना शुरू हो जाता है, तो घर की जिम्मेदारी सब संभालने का वो स्थिति आ जाती है कि, और जिम्मेदारी हमारे यहाँ बहुत पोजीशन ठीक नहीं था, तो संभालना था, जिम्मेदारी हमारे कंधे पर था, क्योंकि हम 2 नंबर है। तो भगवान ने ऐसी कृपा की है कि वो जिम्मेदारी भी संभल गया और भगवान की प्राप्ति भी हो गई, दोनों काम हो गया। ये भगवत कृपा ऐसे होता है, भगवत कृपा ऐसे ही होता है। वो भगवान कहते नहीं है सामने आकर के देखो मैं तुमको हवा पानी सब दे रहा हूँ, तुम्हारा रुपया पैसा का भी इंतजाम कर दे रहा हूँ, देखो तुमको कोई परेशानी नहीं हुई, देखो सब कुछ ठीक ठाक हो गया। ऐसा खड़े होकर के भगवान आके कभी नहीं कहते। भगवान चुप रहते हैं, छुपा के रखते हैं अपने को, लेकिन करते रहते हैं, उधर से सब इशारा करते रहते हैं और काम चलता रहता है। तो ये उनकी बहुत कृपा। तो यही समाप्त करते हैं। जय जय श्री कृष्ण, जय जय श्री कृष्ण, जय जय श्री कृष्ण। बोलो आनंद एक बार, हरि बोल हरि बोल हरि बोल।